हाई दोस्तों तो कैसे हैंग दोस्तों एक और वीडियो लेकर आगहे हों जल्दी से वीडियो देखते हैं फिर बात करेंगे वीडियो के बारे में उससे वेले आप मिले शोमर को सबस्क्राइब कर दें और मैल applied को प्रेस करते हैं वीडियो सटार्ट करते हैं हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब दोस्तों आज मैं आपसे बात करूंगा कोरोमंडल एक्सप्रेस के रेल हाथशे को लेकर गए जो कि आज ही शाम को साथ वजी के आसपास जो हुआ है और दोस्तों बहारती रेलवे के इतियास में ऐसा कभी नहीं हुआ जब कोई रेल हाथशा गटेथ हो रहा हुआ और गाड़ी की उस वकत जो गती होती है वो 130 की रफटार पे चल रहा हो आज जो रहा है दोस्तों वह 130 के शालीमार से लेकर के चन्ने इसे के बीच में जारी होती है से 35 किलोमेटर पहले आता है बहा नागा बजार नाम का एक स्टेशन जहां पर यह पूरा हाथसा जो हुआ है ट्रेन अपने स्केडिूल टाइम पर चल रही होती है और 19 आर्ट पर BNBR बहा नागा बजार का सिगनल पास करती है तब यह पूरा हाथसा जो है हो जाता है अब दोस्तों BNBR स्टेशन पे अल्डेडी एक माल गारी खड़ यूती है जिसमें जाकर के ट्रेन जो है कम्प्लीटली टकरा जाती है अब जैसा कि मैंने आपको भी बताया कि ट्रेन का जो लास्ट टॉप था वो भी काफी पीछे निकल चुका था और जो जाकर के माल गाली के अंदर जो है रैंप कर जाती है आप फोटोस के अंदर देख भी सकते हैं कि कि इस तरीके से एक WP7 लोकोमोटिव जो है माल गाली के डब्बे के उपर जो है चड़ा हुआ होता है तो आप अंदाजा लगा सकते है कि कि किस लेवल का जो है यहां पे सब्सक्राइब क्य दोह सब्सक्राइब सबसे जादा सब्स सब्सक्राइब जा था तभी बगल वाले ट्रैक के उपर से 12864 एसमवी भी हावडा गुजर रही होती है और जिसके दो डब्बे जो है डेरिल हो जाते हैं क्योंकि जैसे ही इस ट्रेन के डब्बे डेरिल होते हैं को रूमंडर एक्सप्रेस के तभी उनसे टकरा करके जो 12864 है उसके डब्बे जो है डेरिल हो जाते हैं यह बताया जा रहा है कि केवल दो या तीन डब्बो को छोड़ करके पूरी गाली जो है यहां पर डेरिल हो गही है और जाई से बात दूस्तों अगर कोई हाथसा इतनी हाई स्पीड को पर होगा तो इतना बड़ा डेरियलमेंट होना बनता है दो यह जो संख्या है या वक्त के साथ जो है बढ़ती से ली जाएगी तो अभी के लिए मैं आपको बस यही बताना चाहूंगा कि अपन डाउन लाइन दोनों ही लाइन पर हाथसा हो गया है जिसके कारण वह जो ट्राफिक है हमां कंप्लीटली ब्लॉक्ड है और आप प्लीज इस रेलवे के ट्विटर वेगरा के उपर उसको जरूर से फॉलो करना और हैल्पेन नंबर पर कॉल कर सकते हो अगर आपका कोई भाई बंदू वेगरा इस रास्ते पर जो है ट्राविल कर रहा है और दोस्तों वैसे बात मैं बताता वा सही नहीं लग रहा है आपर मुझे लगता नहीं पर मैं आपको एक छीज बताना चाहूंगा अगर इस हाथसे की कल को ओफिशल रिपोर्ट आती है और उसके अंदर ये सुनने में आता है कि जो आपका रनिंग स्टाफ है उससे ज़्यादा दबाव में काम करवाया जा रहा है ज़्यादा वर्किंग आर्स उस रेल्वेज ने खुद ये कहा था अपने कुछ ओफिशल डॉकुमेंट्स के अंदर कि लोको पाइलेट्स की या रनिंग स्टाफ की शॉर्टेज के चलते वो जितने भी रनिंग स्टाफ है उनको और ज़्यादा वर्किंग आर्स करने के लिए एक नोटिस इशू करा है और उनको एक और पास आउन करा है कि आपको पहले से जाधा जो है काम करना पड़ेगा अब दोस्तों अगर पहले से जाधा काम करने की कीमत आम आदमी को भारती लिल्वे को इस तरीके चुकानी पड़ेगी तो ट्रेन लेट चलती भी ठीक है तो ट्रेने 130 के उपर हमको नहीं सकते हर हाधसे के अंदर जान मान का नुकसान होता है सब कुछ होता है लेकिन मैंने अपनी जीवनकाल में कभी ऐसा नहीं सुना कि कोई गाड़ी 130 की रफ्तार पे डिरेल होई हो भारती रिल्वे की आज की जम्हें में 130 बहुत ज्यादा रफ्तार होती है दोस्तों अगर आपको फील होगा कि आप बहुत ज्यादत किसी तेज चीज में स्टेम ट्रावल कर रहे है और इस स्पीड पे एक एकसिडेंट होना अपने आप में बहुत बड़ी भात है एक और सैड निउस में आपको ही देना चांगा और वो एक बट ऑवेस ये ख़बर है आप समझ भी होगा जब वो मालगाली से टककर होगा तो सबसे पहले उनहीं लोगों के उपर जो इंपक्ट आओगा तो उनका बचना तो आप समझ सकते हैं कि नेक्स्ट वे इंपॉसिबल रहा होगा इसके अंदर दोस्तों जो भी और इंफोमेशन मुझे इस हाथ से को लेकर के मिलती है मैं कॉमेशन में अपडेट करता होंगा और आपको भी एकर को इंफोमेशन है तो प्लीज आप कॉमेशन में जरूर से अपडेट करना ठीक है दोस्तों इस वीडियो में इतना ही रखते हैं तो दोस्तों यह थे शुबमन कुमार और और इनों ने वीडियो गनाई भी थी 130 km के उपर इंडियन ट्रेन का एकसिडेंट हुआ है और बहुत ही अफसोसनाग बात है बहुत अफसोस हुआ मुझे यह वीडियो देखके इससे बेहले मैंने इससे रिलेटेट एक वीडियो देखी थी और इसके उपर एक रियक्शन भी बनाया था वह नीचे के उपर जाके ऑपरेशन होता है तो एकसिडेंट हो जाता है और इतना खतरनाग एकसिडेंट होता है कि दो ट्रेने आपस में टकराती है और तीसरी ट्रेन जो के दूसरे वाले साइट पे आ रही होती है उससे भी जाके इनके डबे टकराते हैं और वह भी डीरेल हो जाती ह मैं एक कफा एक ट्रेन में मौझूद था यह मैंने खुद एक्सपीरियंस किया जब ट्रेन एकसिडेंट होता है तो क्या होता है मैं उस ट्रेन के अंदर मतलब एक कफाकन हम बज गए वो ट्रेन का हुआ तो बहुत सही वाला एकसिडेंट था और हम लोग थे बहुत स्पीड में थे यानि कि हमारी गाड़ी स्टेशन से निकली ही थी और एक ट्रक को उसने हिट कर दिया था जिसकी वज़ासे हमारी जो गाड़ी के आगे के दो इंजन के पीछे वाले जो पीछे वाले हमारे दो डब्बे होते ना लास्ट वाले बिलकु चुरू हो गया अजीब एक के कंडिशन हो गई थी तो वह मैंना एक्स्पिरियंस किया हुए और मैं इस चिसको जब मतलब सोच रहा हूं तो मेरे रॉंक्टे खड़े हो रहे हैं यह बहुत ही खतरनाक किसम का एकसिडेंट हुआ हुआ था अच्छा जो मैंने इसकी एक वज सेक्टर के अंदर यह कि लोग लोड डालते और इंप्लाइज काम करें पर यह इंप्लाइज के साथ सिस्टम का भी फेलियर है इसके इस ट्रेन के अंदर एक सिस्टम होता है सिक्योरिटी का वच वो भी इसमें लगावा नहीं था मैंने फिछली वीडियो के इंदर दिखा था उस बंदे ने इसका बताया था किलोमेटर जो ना इंडियन रेलवे फैला हुआ है तो वह सब पर लागू नहीं हो पाया कुछ जगाएं रह गई है तक्रीबान दस बारा हजार किलोमेटर जो ना वह रह गया है अब इतफाक है कि यह उसी जगह पर उसी एरिया के अंदर आगए जहां पर वह स्क्राइब का वच नहीं था अगर होता तो यह वाक्या नहीं होता क्योंकि दो ट्रेने पर आपस में सामने से नहीं ठिकराती और मुझे यह रहत दोरी कि जाने वाले ट्रैक के उपर आने वाले ट्रेन के से आगई घलती शायद उनकी हो ठीक है और वह ट्रेन जो है वो भटक के इस वाले ट्रैक पे आई है और उसने मतलब माल गारी थी यह तो पैसेंजर ट्रेन थी तो इसके पर तो जादा लॉस कुआ लोगोंका और जो दूसरी ट्रेन थी वह भी पैसेंजर ट्रेन ती उस पे बी अल्ला रहम करें सब्सक्राइब कर सब को बहुत सकत तरीके से देखना चाहिए यह हासे ना हो कि अगर एक हासा हो जाता है तो इनकी तादाज होती है लोगों के इंजर्ड होने की वह बहुत ज़धा होती है तो इस केस में भी ऐसा ही हुआ है आए होप के कम से कम नुफसान हुआ होगा बाकि आप लोगों वीडियो ची लगी तो वीडियो को लाइक करने चैनल को सब्सक्राइब करने और बैल आकन को प्रस करने मिलते हैं किसी वीडियो में तब तक के लिए बाबाए